नेक काम में अगर बड़ी हस्तियाँ भी शामिल हो जाएँ तो उसका असर बेहतर देखने को मिलता है। germany में ये किस तरह से होता है, जानेंगे आज महेश झा से। हमने यहाँ देखा रिपोर्ट में कि बुंडेसलीगा के जो खिलाड़ी हैं, जो यहाँ का जर्मन फुटबॉल लीग है, उसके खिलाड़ी शिरकत कर रहे हैं पर्यावरण को बचाने के लिए। germany में किस तरह का ट्रेडिशन है, क्या परंपरा है कि celebrities जो हैं वो आगे बढ़कर कुछ काम करते हैं समाज को बदलने के लिए?
बहुत लंबी परंपरा है ईशा यहाँ germany में, चैरिटी हो या सामाजिक काम हो, नई नई बातें हो, उसके लिए celebrities हिस्सा लेते रहे हैं। असल में वो भी नीचे से ऊपर आते हैं और जब प्रसिद्ध हो जाते हैं तो उनकी कोशिश होती है कि अपने आदर्शों के लिए वो और लोगों को जुटाएँ। खास करके बच्चों के लिए, युवाओं के लिए वो आदर्श होते हैं और इसका इस्तेमाल वो करते हैं कि उनके जो आदर्श हैं, उनके जो विचार हैं, वो लोगों तक जाएँ और लोग उसमें आएँ, पर्यावरण का मामला है या दूसरे मामले हैं।
कौन कौन से celebrities हैं और क्या क्या कर रहे हैं ये सब?
बहुत सारे celebrities हैं, खिलाड़ी हैं, अभी हमने नाम लिया, एक्टर हैं, टेलीविजन के एंकर हैं, मॉडल हैं या राइटर्स हैं, पॉलिटिशियंस भी हैं, वो सब ये काम कर रहे हैं। तो कुछ नाम अगर हम लें तो प्रसिद्ध एक्टर हैं डैनियल ब्रूल, जिनको हम जानते हैं गुड बाय लेनिन्स के जरिए हिंदुस्तान में भी जाना जाने जाते हैं वो, तो वो काम कर रहे हैं।
गुड बाय लेनिन के लिए। जी।
फेयर ट्रेड एक है आंदोलन एक किस्म का कि गरीब देशों के किसानों को उनके सामान के लिए उचित कीमत मिले। अब ये फूल है या चाय है या कॉफी है, इन सब चीजों की सही कीमत उन्हें मिले, इसके लिए काम कर रहे हैं। कॉस्मा शिवा हागन है, उनकी माँ नीना हागन थी, गायिका थी और भारत से बहुत प्रेम था उनको, वो एक्टिव हैं।
जी।
पुराने राष्ट्रपति हॉर्स्ट कोहलर हैं या फिर कोलोन के मेयर हैं। ये सब लोग इसमें बहुत ही सक्रिय हैं और कोशिश कर रहे हैं कि कुछ कुछ बदले।
जी, लेकिन अधिकतर ये देखा जाता है कि ये जो बड़ी हस्तियाँ हैं, जो सेलिब्रिटी हैं, वो किसी ना किसी तरह गैर सरकारी संगठनों से जुड़ जाती हैं और इस तरह के काम करती हैं। सरकार का क्या रोल है इसमें?
एक और तो सरकार का जो काम है वो सरकार कर ही रही है।
जी।
गैर सरकारी संगठन उन मुद्दों को उठा रहे हैं जिस पर सरकार नहीं कुछ कर रही या नहीं कर पा रही है। इसलिए आमतौर पर समाज में एक संरचना है इस तरह की, स्कूल के बच्चे या मोहल्ले के बच्चे चंदा इकट्ठा करने जाते हैं गरीब लोगों की मदद के लिए, जरूरतमंदों की मदद के लिए। उसके बाद कहीं ना कहीं सरकार की भी भूमिका आती है, क्योंकि विदेशों में भी बहुत मदद germany के लोग या germany के संगठन कर रहे हैं। तो पिछले कुछ सालों से जर्मन सरकार ने ऐसा किया है कि 18 साल से 28 साल के युवाओं को विदेशों में भेजने के लिए मदद दे रही है।
जी।
हर महीने 580 यूरो देती है, जो तीन चौथाई के लगभग है। 200 संगठन हैं जो युवाओं को भेजते हैं विदेशों में और उसमें ये हिस्सा सरकारी मदद का होता है।
जी।
इससे मदद मिलती है दूसरे देशों की संस्कृति को जानने की, लेकिन वहां की समस्याओं से रूबरू होने की भी।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया इस जानकारी के लिए। यानी भारत का जो ढांचा है वो germany से काफी अलग है। बहुत बहुत शुक्रिया। इस पर और जानकारी आपको मिल जाएगी हमारी वेबसाइट dw.de/hindi पर। जिन celebrities के आपने नाम सुने उन पर भी और जानकारी आप वहां हासिल कर सकते हैं। कुछ देर में जानेंगे क्या है अपसाइकलिंग।